आज के इस वीडियो के अंदर में आपसे बात करने वाली हूं about the facial anatomy के बारे में जो कि बहुत ही ज़्यादा interesting होने वाला है interesting इस वजह से है क्योंकि आज हम discuss करेंगे bones और muscles दोनों को साथ-साथ अभी तक क्या करते थे हम अलग अलग पढ़ते थे बोंस अलग पढ़ते थे facial bones और muscles हम अलग पढ़ते थे बट आज मैं दोनों को साथ में discuss करूंगी वीडियो बहुत ही ज़्यादा interesting होने वाली है इस वीडियो को अपने friends के साथ जरूर शेयर कीज़ेगा वीडियो में कोई बात करेंगे बोंस के बारे में face की after that हम muscles को discuss करेंगे तो देखो बोन में पहली बोन कौन सी है frontal उसके साथ में muscle कौन सी होगे frontalis आपको बास LS words में join करना है frontal से होगी frontalis उसके बाद parietal bone देख है उसके बाद temporal बोन के साथ क्या होगे temporalis muscle उसके बाद sphenoid उसके बाद gyomatic bone तो जाइगोमाटिक बोन के साथ क्या होगे जाइगोमाटिकस माइनर और मेजर muscle जो कि आपको पिंक पिंक कलर में दिख रही होंगी वो उसके बाद है maxilla so maxilla में आगी masseter muscle और mandible so mandible कैसी कोई exact muscle नहीं है तो हमें दर और दो तीन muscles हैं वह भी हम discuss करेंगे तो अभी हमने क्या पढ़ा सारी बोन्स पढ़नी कौन-कौन सी है frontal parietal temporal sphenoid trigomatic maxilla and mandible यह सारी बोन्स हो गई अब muscles मसल में आती है frontalis उसके बाद temporalis उसके बाद orbicularis oculi यह धान रखेगा जैसे orbicularis का मतलब क्या है एक opening orbicularis ठीक है और जो आके हैं उसमें हम यूज करते हैं oculi और जो मुह है मला कि माउथ है उसको हम यूज करते हैं auris तब दोरह से देख सकते हो orbicularis oculi और orbicularis auris ठीक है gigantic bones rate कौन सी है gigantic minor and major उसके अलावा masseter bone है vaccinator masseter or vaccinator orbicularis auris के वर मैं आपको बता चुकी हूँ और लास्ट में है depressor angula auris यह हैं सारी muscles of the face so guys I hope कि आपको अच्छे समझ में आई हूँ हमारे face की muscles और bones बहुती superficially मैंने आपके साथ discussion किया है इस topic पर अगर आप details discussion चाहते हो तो मुझे आप comment section में बता सकते हो कि आपको detail discussion चाहिए उसके अलावा मेरे बहुत सारे anatomy के वीडियो और इपने चैनल पर बनाया हुए है scapula clavicle and different type of muscles their origin attachment and nerve supplier blood supply actions यह सब में डिसक्रिस किया हुआ है तो उन सारे वीडियो को देखने के लिए आपको description में लिंक दिये हुए है उस पे अप क्लिक करके definitely देख सकते हैं और मेरी फिर से चोटी सी रिक्वेस्ट यह है कि अगर वीडियो अच्छा लगते हैं तो प्लीज उने like किया करे क्योंकि जब भी आप लाइक करोगे तो मु झाल